Hey guys, welcome to my channel text book. So आज हम Chapter-2 का सेकेंड लास्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Case Study। आज हम Case Study के बारे में बात करेंगे कि Case Study क्या होती है। तो Case Study मतलब जब हम किसी एक पर्टिकुलर केस को लेकर उसके ऊपर स्टडी करते हैं, ठीक है। केस मतलब कोई एक पर्सन हो सकता है या कोई, अ, ग्रुप हो सकता है, ठीक है, सिंगल पर्सन भी हो सकता है या, अ, कोई एक प्रॉपर ग्रुप भी हो सकता है कुछ लोगों का। तो Case Study मतलब जब हम किसी पर्सन को या किसी ग्रुप को लेकर उसके ऊपर स्टडी करते हैं तो वो हमारी Case Study हो जाती है, ठीक है। तो Case Study में हम लोग इन डेप्थ, इन डेप्थ का मतलब एक गहराई में जाके बहुत ज़्यादा नॉलेज जब हम किसी के बारे में कलेक्ट करते हैं तो हम उसको Case Study बोलते हैं। तो इसमें इन डेप्थ नॉलेज होती है, न्यू लर्निंग होती है। जब हमें कोई नई चीज़ किसी के बारे में सीखने को मिलती है या फिर हम उसकी Case Study करके अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड कुछ नया उससे सीखते हैं, कुछ नया पता चलता है, ठीक है। और हम इतनी ज़्यादा डेप्थ स्टडी करते हैं उसके बारे में कि, अ, हमें अलग-अलग उसके कॉन्टेक्स्ट में अलग-अलग चीज़ों के बारे में उसकी लर्निंग होती है। और ये रिच इन इंफॉर्मेशन है, मतलब कि बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हमें चाहिए होती है किसी की Case Study करने के लिए। Case Study में हम लोग, अ, एक सुपरफिशियल मतलब सिर्फ ऊपर ऊपर से नॉलेज लेकर नहीं लिखते हैं, बल्कि Case Study का मतलब है हमें बहुत ज़्यादा डिटेल में किसी के बारे में स्टडी करनी है, ठीक है। और बेसिकली, अ, जिसकी Case Study करी जाती है उसको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि हम उसके बारे में Case Study कर रहे हैं, ताकि जो रिस्पॉन्स वो हमें दे तो वो उतना ही डिटेल्ड रिस्पॉन्स हो जितना हमें डिटेल में करना है। तो आपको बताना होता है एथिकली कि जिसकी Case Study कर रहे हो उसको आप किस लिए स्टडी कर रहे हो, आपकी Case Study की जो डायरेक्शन है, आप क्या चीज़, अ, मतलब के ऊपर बेसिकली फोकस कर रहे हो Case Study में, उसके लिए किस इवेंट पे, किस, अ, बिहेवियर पे, किस चीज़ के ऊपर स्टडी कर रहे हो, इसी बेस पे फिर आप उसको बताते हो, तो जो रिस्पोंडेंट है वो उसी बेस पे आंसर देता है, ठीक है। तो Case Study में आपको किसी भी पर्सन या किसी भी ग्रुप की बहुत ही ज़्यादा डिटेल में फोकस या स्टडी करनी होती है। और इसके अंदर, अ, मतलब Case Study, अ, करने के लिए सारे ही जो रिसर्च मेथड होते हैं वो यूज़ करने पड़ते हैं। जो रिसर्च मेथड्स हैं हमारे, जैसे इंटरव्यू, ठीक है, इंटरव्यू हम लेते हैं, क्वेश्चनेयर, हम क्वेश्चंस पूछते हैं क्वेश्चनेयर बना के, साइकोलॉजिकल टेस्टिंग करते हैं, जितने भी टेस्ट हैं साइकोलॉजी के वो यूज़ करते हैं। हमें अपनी Case Study को पूरा करने के लिए जो भी टेक्निक यूज़ करनी पड़े, इंटरव्यू से हो सकता है, क्वेश्चनेयर से हो सकता है, या हमें टेस्ट करने पड़े किसी के, तो वो हम सारी टेक्निक्स इसमें यूज़ करते हैं। लेकिन जो सब्जेक्ट होता है हमारा जिसके ऊपर हम Case Study कर रहे हैं, उसको ये सब चीज़ें पहले से बतानी ज़रूरी होती हैं, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना।
क्योंकि हम चाहते हैं कि वो हमें ऑनेस्ट आंसर दे, हमें डिटेल्ड आंसर दे, तभी हमारी Case Study जो है वो एक प्रॉपर Case Study बन पाएगी। ओके, अच्छा, इसमें जो होता है उसके लाइफ के इवेंट्स को हम स्टडी करते हैं। बेसिकली हम Case Study जब करते हैं तो हम खाली एक पर्टिकुलर टाइम के ऊपर नहीं लिखते Case Study, हम किसी भी सब्जेक्ट की आ, मतलब कुछ लंबे टाइम तक की Case Study करते हैं। वो उसके लाइफ टाइम का कोई भी पीरियड हो सकता है, हिस्ट्री से लेके प्रेजेंट तक का पीरियड हो सकता है, ठीक है। मतलब उसकी लाइफ में कुछ इवेंट्स होते हैं जो हमें उसमें कवर करने होते हैं, उसके पास्ट और प्रेजेंट और फ्यूचर इन सबसे रिलेटेड हो सकता है। तो इसमें कुछ लोग होते हैं जो इससे रिलेटेड होते हैं, जैसे उसकी फैमिली हो गई, फ्रेंड्स हो गए, उसके कलीग्स हो गए, ऑफिस में काम करने वाले लोग, ठीक है, उसके नेबर्स हो गए, जितने भी लोग हमारे केस मतलब सब्जेक्ट से रिलेटेड हैं उन सबसे हम इंटरव्यू, क्वेश्चनर, ये सब चीज़ें हम कर सकते हैं। क्योंकि अ, अकेला वो पर्सन जिसके हम Case Study कर रहे हैं उसकी कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसी भी होंगी जो उसको ना पता हो, ठीक है, और वो उसकी फैमिली वाले उसके बारे में कुछ बता सकें या फिर उसके फ्रेंड्स उसके बारे में कुछ बता सकें। क्योंकि आपने सेल्फ में पढ़ा होगा कि पर्सनल सेल्फ होती है, लेकिन एक सोशल सेल्फ भी होती है। पर्सनल सेल्फ मतलब जो हम अपने बारे में बता सकते हैं, लेकिन एक सो, सोशल सेल्फ का भी कॉन्सेप्ट होता है कि कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं हमारी पर्सनैलिटी की, बिहेवियर की, जो सामने हमारा जो फ्रेंड है या हमारी फैमिली है वो बताते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमारे जो इस केस में रिस्पोंडेंट होते हैं, मतलब जिनसे हम रिस्पॉन्सेज लेते हैं, पूछते हैं, वो वो सारे लोग हो सकते हैं जो हमारे सब्जेक्ट से रिलेटेड है, ठीक है। नरेटिव और detailed descriptions of events in a person's life. So case study जब हम बेसिकली लिखते हैं ना तो वो एक नरेशन की तरह होती है। नरेशन मतलब जैसे आप आ, किसी के बारे में किसी को कोई कहानी सुना रहे हो तो एक नरेटिव होता है, डिटेल डिस्क्रिप्शन होती है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन होती है, वो डिटेल में होती है बिल्कुल। आप उसके बारे में कुछ बताते हो किसी को, Case Study जब लिखते हो तो आप डिटेल में हर एक इवेंट को समझाते हो, ऐसे लिखते हो जैसे आप किसी को एक स्टोरी सुना रहे हो प्रॉपर किसी पर्सन के बारे में, उसको क्या क्या प्रॉब्लम्स थी, उसके साथ क्या इवेंट्स हुए, फिर उसने ओवरकम कैसे किया, तो आप ये सारी चीज़ें उसमें लिखते हो। तो Case Study करने का बेसिकली पर्पस क्या होता है कि हम लोग क्यों इतना ज़्यादा किसी एक पर्सन पे फोकस करते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि उसके जो बिहेवियर में आ, क्या एक टिपिकल चीज़ है जो हो सकता है वो दूसरे लोगों की नॉलेज में ना हो, तो उस चीज़ को हम बाहर लाना चाहते हैं, फोकस में लाना चाहते हैं, सबको बताना चाहते हैं कि इस तरह की भी प्रॉब्लम हो सकती है या फिर इस तरह का बिहेवियर भी हो सकता है, ठीक है। और Case study से किसी और को भी हेल्प मिल सकती है पढ़ के। जैसे Case Study बनाते हैं, साइकोलॉजिस्ट Case Study तैयार करते हैं, फिर उसके बेस पे थ्योरीज बनाते हैं। अब जैसे यहाँ पे दो एग्जाम्पल मैंने लिखे हैं कि, अ, फ्रॉइड ने अपनी psycho analytic theory case study के बेस पे ही बनाई थी और पियाजेट की कॉग्निटिव डेवलपमेंटल थ्योरी भी Case Study के बेस पे बनी है। तो Case Study बेसिकली इसलिए करते हैं ताकि उस Case Study के बेस पे हम दूसरों को भी ये बता सकें कि ऐसे ऐसे इनमें प्रॉब्लम है और ऐसे ऐसे इसको ठीक किया जा सकता है और लोगों के साथ, अ, किस तरह से उस प्रॉब्लम का इफ़ेक्ट कैसे पड़ता है। तो सबको बताने के लिए, नई लर्निंग देने के लिए, ठीक है, अपने आप न्यू कुछ, अ, लर्न करने के लिए और कुछ इन्फॉर्मेशन गैदर करने के लिए, मतलब ये सब चीज़ों के लिए Case Study करी जाती है। और जब हमारे पास एक्चुअल में केसेस होते हैं जिनके वो बिहेवियर है, जिनको स्टडी करना चाहते हैं, तो वो हमारी Case Study जो है ना वो थोड़ी सी ईजी हो जाती है। इमेजिन करके आप नहीं बना सकते ना ये, इमेजिन करके आप, अ, मतलब कितना लिख लोगे, लेकिन अगर आपके पास एक्चुअल में कोई ऐसा पर्सन है जिसको आप स्टडी करके उसके बारे में लिख सकते हो तो आपको वो चीज़ बहुत ज़्यादा बेटर हो जाती है। ओके, तो अब इसमें कुछ क्रिटिसिज्म भी है Case Study के, not valid for everybody. So criticism में ये कह रहे हैं कि Case Study जो है ना वो सबके लिए वैलिड नहीं हो सकती। जैसे मैंने आपको बोला कि Case Study में हम लोग बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं किसी एक पर्सन पे या किसी एक पर्टिकुलर ग्रुप पे, और वो ग्रुप किसी एक जगह का ग्रुप भी हो सकता है, ठीक है, किसी एक कल्चर का ग्रुप भी हो सकता है, किसी, अ, रिलीजन का ग्रुप भी हो सकता है। तो क्रिटिसिज्म में कह रहे हैं कि ये सबके लिए वैलिड नहीं है। आप जिसके ऊपर Case Study कर रहे हो ना, अगर उसी के जैसा दूसरा ग्रुप होगा तो उसके लिए तो वैलिड हो जाएगी Case Study, उसका जो रिजल्ट है, उसके अंदर जो टेस्ट है, वो सब उसी ग्रुप के जैसे दूसरे ग्रुप के लिए वैलिड हो सकता है। लेकिन अगर ग्रुप चेंज कर दिया जाए तो वैलिड नहीं होगा। जैसे, अ, इंडियन कल्चर और वेस्टर्न कल्चर को ले लो, अगर हम किसी इंडियन कल्चर के ऊपर Case Study करते हैं कुछ लोगों के ऊपर और हम ये बोल दें कि ये जो Case Study है ये सारे कल्चर्स के ऊपर वैलिड है, तो वो चीज़ पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वेस्टर्न कल्चर में अलग तरीके का ग्रुप होगा, ठीक है, अलग तरीके के लोग होंगे। ऐसे ही अगर हम सिंगल पर्सन की बात करें, किसी एक पर्सन पे Case Study लिख कर बोलें कि ये Case Study में हमने जो बातें बताई हैं और जो रिजल्ट हमने डिस्कस किया है ये सबके लिए वैलिड है, तो वो चीज़ पॉसिबल नहीं है। Case Study जो है किसी एक पर्सन की लाइफ के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस्ड होती है। ज़रूरी नहीं है कि हर पर्सन की लाइफ में सेम तरह की सिचुएशंस हो, सेम तरह के इवेंट्स हो, तो इसलिए Case Study हर जगह पे वैलिड नहीं मानी जाती, ठीक है।
अब उसको ओवरकम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? Information must be collected by multiple strategies. एक तो जो हम इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हैं ना, वो मल्टीपल स्ट्रैटेजी से होनी चाहिए, अलग-अलग तरीक़ों से कलेक्ट करनी ज़्यादा ज़रूरी है। एक ही तरीके से आप काम करोगे तो वो हर किसी पे फिट नहीं बैठेगा। तो अगर आप चाहते हो कि आपकी Case Study कुछ ज़्यादा लोगों के लिए ज़्यादा वैलिड रहे तो आप अपना जो डेटा कलेक्ट कर रहे हो वो अलग-अलग स्ट्रैटेजी से करो। जैसे कहीं पे इंटरव्यू यूज़ करो, कहीं पे क्वेश्चनेयर यूज़ करो, कहीं पे टेस्ट लेके देखो, ताकि आपकी जो, अ, आगे केस स्टडीज़ पढ़ेंगे वो सारे कहीं ना कहीं तो मतलब फिट हो जाएंगे लोग, ठीक है। Then दूसरा, आप डिफरेंट सोर्सेज से कलेक्ट करो। सोर्सेज भी अलग-अलग होने चाहिए। थोड़ा बहुत आप उन लोगों से पूछ के करो, थोड़ा बहुत आप कहीं से इंटरनेट वगैरह पे देखो कुछ इन्फॉर्मेशंस, कुछ इन्फॉर्मेशंस आप पुराने बुक्स में से कलेक्ट करो। तो आपके जो इन्फॉर्मेशन है उसके सोर्सेज भी बहुत अलग-अलग होने चाहिए, ताकि वो सिर्फ एक ही जगह की फ़िक्स ना रह जाए, ठीक है। उसमें अलग-अलग बहुत वैरायटी हो जो ज़्यादा लोगों को सूट कर सके। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो इन्वेस्टिगेटर हैं उसमें नंबर ऑफ़ इन्वेस्टिगेटर जो हैं वो ज़्यादा होने चाहिए। जैसे आप Case Study कर रहे हो तो आपके साथ और भी लोग होने चाहिए जो आपको Case Study की इन्वेस्टिगेशन करने में हेल्प करें। अब सब अलग-अलग अपने अपने तरीके से इन्वेस्टिगेट करेंगे तो क्या होगा, सबके व्यू पॉइंट्स उसमें आ जाएंगे, ठीक है। तो एक सब्जेक्टिविटी की प्रॉब्लम नहीं आएगी कि सिर्फ मैंने अगर बताया है तो मैं अपने ओपिनियन से सोच के बता रही हूँ, वो वाली प्रॉब्लम नहीं आएगी इसमें। तो जितने ज़्यादा इन्वेस्टिगेटर इन्वॉल्व होंगे ना, उतने ज़्यादा ऑब्जेक्टिविटी रहेगी आपकी Case Study में। तो इसलिए इसका जो क्रिटिसिज्म है कि Case Study सबके ऊपर वैलिड नहीं हो सकती, उसको अगर आप चाहते हो वो प्रॉब्लम कम हो जाए तो हम उसमें, अ, ये तीनों चीज़ें अप्लाई करते हैं। मल्टीपल स्ट्रैटेजीज यूज़ करते हैं इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए, डिफरेंट सोर्सेज यूज़ करते हैं और नंबर ऑफ़ इन्वेस्टिगेटर्स ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो ये थी आपकी पूरी डिस्क्रिप्शन एक Case Study के बारे में कि Case Study क्या होती है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो then please do like my video, share it and subscribe my channel. Thank you.